Hello friends, welcome to my YouTube channel Prisha's world. आज मैं आप लोगों के लिए evs का worksheet लेके आई हूँ, जो कि nursery के बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल है। आइए आगे बढ़ते हैं। मैच द कलर्स। यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर कलर्स लिखना है और सेम कलर से लिखना है और यहाँ पे उसी कलर का कुछ इमेज बनाना है। फिर रेड, तो रेड कलर का यहाँ पे कौन सा ऑब्जेक्ट दिख रहा है बच्चों को बोलना आइडेंटिफाई करने के लिए, तो वो खुद कहेंगे एप्पल। तो हमें रेड को एप्पल से मैच कर देना है। तो येलो, येलो कलर का यहाँ पे कौन सा ऑब्जेक्ट दिख रहा है, तो sun, pink flower, green leaf, blue, तो ब्लू कलर का यहाँ पे स्काई, पर्पल एक प्लांट, ब्लैक तो ब्लैक कलर का बर्ड, ऑरेंज, ऑरेंज कलर का कैरेट। फ्रेंड्स, आप लोग अगर मेरे पहले का video शॉर्ट्स देखे होंगे तो मैंने अपनी बेटी को ऐसा बहुत सारा एक्टिविटीज़ कराया है जो कि किसी भी nursery के बच्चों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। लोग मेरे पहले का शॉर्ट्स देख सकते हो। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मैच बॉडी पार्ट्स, बॉडी का पार्ट्स यहाँ बनाना है और सेम बॉडी का पार्ट्स यहाँ पे बनाना है। अब बच्चों को कहना है मैच करने के लिए, बॉडी के पार्ट्स का नाम बताने के लिए। आई, यहाँ पे आई कहाँ है, तो ये से लिप्स, यहाँ तो lip, ear, ear, nose, nose, hand, hand. जो एक्टिविटी दिया है ये समर से रिलेटेड है। आप लोग इस जगह पे विंटर, रेनी, स्प्रिंग, कोई भी सीजन आप लोग डाल सकते हो। It is summer, you eat and wear in summer. हम लोग समर में क्या खाते हैं या क्या पहनते हैं, सर्कल देम। आप लोग चाहो तो मैच भी कर सकते हो क्या पहनते हैं या क्या खाते हैं। सबसे पहला चीज आइसक्रीम, तो स्विमिंग करने जाते तो स्विमिंग कॉस्ट्यूम, शेड्स लगाते तो सनग्लासेस, कैप भी पहनते हैं धूप से बचने के लिए। यूजेस ऑफ वाटर, पानी का कौन-कौन सा सोर्स है, ये नेम से इस इमेज को मैच करना है। मैं अपनी बेटी को ऐसा कुछ लिख के देती हूँ तो मैं उसे समझाती हूँ कि इसका मतलब ये है, तब वो आइडेंटिफाई करके उसे मैच करती है। रिवर से वेल, वेल मतलब कुआं, तो कुआं। लेक, टैप, टैप मतलब नल का पानी। रेन मतलब ये तो सब बच्चों को पता है, तो ये मतलब समझाने का जरूरत नहीं है। तो बारिश, तो कुछ इमेज बना सकते हो जैसे इलेक्ट्रिसिटी किस किस चीज़ में यूज आता है, फ्रिज में, फैन में, लाइट में, माइक्रोवेव में, टोस्टर में। आप लोग यहाँ पे कुछ बना के इलेक्ट्रिसिटी का बता सकते हो कि इलेक्ट्रिसिटी से ये ये चीज़ चलता है। Domestic animal, match each animal's name to its uses. Hen से हमें एग मिलता है, एग। काउ, काउ से हमें मिल्क मिलता है। शिप, शिप से हमें वुल मिलता है। हॉर्स, राइड के लिए। और डॉग, डॉग गार्डिंग करता है हमारे घर को। डोमेस्टिक का अच्छे से उन्हें मतलब समझाए कि इन्हें हम लोग घर में रख सकते हैं। इस जगह पे बच्चों को एक अलग से एक्टिविटी दे सकते हो जू एनिमल का भी, कि जू में कौन सा एनिमल को रखना चाहिए, डोमेस्टिक एनिमल कौन सा है, जू एनिमल कौन सा, उन्हें उन्हें डिफरेंशिएट करना बताएं कि ये पालतू जानवर है और ये जू एनिमल है, इन्हें जू में रहना चाहिए, ये घर में भी रह सकते हैं। माई फाइव सेंसेस ये पढ़ाएं तो उन्हें ये ज़रूर बताएं कि हमारे फाइव सेंस ऑर्गन कौन से हैं। माउथ, इससे हम टेस्ट करते हैं। ईयर, ईयर से हम सुनते हैं। आई, आई से हम देखते हैं। नोज़, नोज़ से हम स्मेल करते हैं। और स्किन, स्किन से हम फील करते हैं। इस टॉय से क्या करते हैं तो बच्चे खुद बोलेंगे कि हम लोग इसे बजाते हैं, सुनते हैं, आवाज़ आता है। तो सुनते किससे हैं? ईयर से। ये फ्रेम, हम लोग इसे क्या करते हैं? देखते हैं। तो किस चीज़ से देखते हैं? तो आई से देख। फ्लावर, हम लोग फ्लावर को क्या करते हैं? स्मेल करते हैं, सूंघते हैं। पिन, पिन से हमें क्या होता है? तो स्किन में पिन होता है, चुभता है। तो स्किन कहाँ है? स्किन। पिज्ज़ा, पिज्ज़ा हम क्या करते हैं? खाते हैं, टेस्ट करते हैं, टंग। तो यहाँ पे कुछ ट्रांसपोर्ट्स है और वो ट्रांसपोर्ट्स कहाँ यूज़ होता है ये बच्चों से पूछें। बस, रोड से, प्लेन तो स्काई में, ट्रेन, ट्रेन कहाँ यूज़ होता है? तो ट्रैक में। याच, याच कहाँ यूज़ होता है? तो रिवर में। इस एक्टिविटी में हमें कुछ एनिमल्स यहाँ पे बनाना है और उनका होम्स इस साइड में बनाना है कि where do these animal lives. Fish, fish कहाँ रहता है? कि एक्वेरियम में। स्क्विरल कहाँ रहता है? तो ट्री में। डॉल्फिन कहाँ रहता है? तो रिवर में। डॉग कहाँ रहता है? तो कैनल में। इस जगह पे आप लोग कोई भी एनिमल्स बना सकते हो, बी बना सकते हो, बी हाइव से मैच कर सकते हो, रैबिट बना सकते हो, ब्यूरो से मैच कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग कुछ भी बना सकते हो जिससे बच्चों को ये आइडिया रहेगा पर्टिकुलर एनिमल्स कहाँ पे रहते हैं। आप लोग ऐसा एक्टिविटीज़ के लिए लेके शॉर्ट्स और videos देख सकते हो। ट्रस्ट मी, आप लोगों के बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। यहाँ पे हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स बनाना है फैशन के लोगों के बिलोंग करता है, जैसे बुक। बुक यहाँ पे कौन यूज़ करता है? बच्चों से पूछें तो वो कहेंगे टीचर। तो बुक को टीचर। ये हैट कौन यूज़ करता है? तो कुक। तो कुक को स्टेथोस्कोप कौन यूज़ करता है? डॉक्टर। तो पेंट ब्रश कौन यूज़ करता है? तो पेंटर। फायर, फायर किससे बिलोंग करता है? तो फायरमैन। पुलिस हो इस जगह पे, डॉक्टर्स, फायरमैन, पेंटर, कुछ भी आप लोग यहाँ पे कुछ भी ये कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा इसका ये एक्टिविटी अच्छा लगा हो तो friends please like, share and subscribe my channel and thanks for watching.